हेलो एवरीवन, तो फ्रेंड्स आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ co-ord set ki cutting. पहले जो मैंने co-ord set बनाया था आपने बहुत उसको प्यार दिया, आपको बहुत वीडियो पसंद आई है। मैं फिर से आज co-ord set लेके आई हूँ, पर ये अलग डिज़ाइन का होगा, वो अलग डिज़ाइन का था। तो फ्रेंड्स फैब्रिक ये है हमारा जो कि रियॉन है, जो रियॉन में भी बहुत मतलब तरीके के मिलते हैं, ये अच्छा वाला रियॉन है। और एक बात बता दूं कि जो इसका पन्ना है ना वो ज़्यादा है। जैसे हमारा नॉर्मली पन्ना कितना होता है, पन्ना मतलब चौड़ाई, वृत्त जिसको बोलते हैं उसको पन्ना भी बोलते हैं। तो वो इसका नॉर्मली कितना होता है हमारा, जब हम कपड़ा लेने जाते हैं तो 42, 44 इतना होता है। पर इसका जो विड्थ था ना, उसकी जो चौड़ाई थी ना वो 60 की थी। तो मैंने क्या किया कि इसको 3 मीटर लिया, क्योंकि हमारा 3 मीटर में बन जाएगा। और ये मैं डबल एक्सल साइज़ का बना रही हूँ इसमें। तो देखिए मैं कैसे निकालूंगी इसमें। तो समझ लीजिए ये पूरा हमारा 3 मीटर का फैब्रिक है। ये हमारी चौड़ाई है जो कि 60 की है। 60 की नहीं रह गई या 55 की रह गई कपड़े में, क्योंकि इसमें ना ये वाइट कपड़ा ऐड था, मतलब जो प्रिंट होता है ना वो इसमें नहीं था। इस तरीके की चौड़ाई का मैंने ये पूरे फैब्रिक में से चौड़ाई निकाल ली है। ये हम चाक में यूज़ करेंगे जब बताऊंगी मैं आपको। हमारी जो ये चौड़ाई रह गई है ना अब 55-56 इंच की रह गई है, हमने इतना फैब्रिक जो उसमें से निकाल लिया। तो इसमें क्या करेंगे, कुर्ता हमने सीधा बनाना है और डबल एक्सल बनाना है, मतलब डबल एक्सल मतलब हैवी साइज। तो क्या करेंगे, ये हमारी लंबाई है। हम नॉर्मली क्या करते हैं, जब हमारा 44 या 42 का पन्ना होता है तो एक बार इस तरीके से फोल्ड करते हैं और एक बार इस तरीके से फोल्ड करते हैं और अपना कुर्ता यहाँ से निकालते हैं। पर इसमें हमने क्या करना है, कुर्ते के लिए बता रही हूँ अभी, ये देखिए इसमें हमने क्या करना है, ये हमारी पूरी 56 इंच की चौड़ाई है, ऐसे करेंगे एक बार और फिर ऐसे करेंगे, ये देखिए ऐसे करेंगे। तो इसमें से हमारी जो कुर्ते की लंबाई है ना वो हमने 37 इंच का लेना है, मतलब ज़्यादा लंबा नहीं है, 37 इंच का थोड़ा शॉर्ट बना रहे हैं हम। तो इसमें से मैं क्या करूँगी, तो इस तरीके से मैं क्या करूँगी, ये जैसे मैंने यहाँ पर 37 इंच का अपना कपड़ा कट कर लिया, 1 इंच ज़्यादा लेकर 38 इंच का ये कपड़ा मैंने इसमें कट कर लिया। तो इसमें से जो हमारी कुर्ती निकल जाएगी, पूरी कुर्ती निकल जाएगी। बचा हमारा ये फैब्रिक, प्लाजो हमने बनाना है, स्लीव निकालनी है। तो अब ये जो फैब्रिक है ना इसको इस तरीके से खोल लेंगे, तो ये हमारी चौड़ाई है और ये हमारी लंबाई है। अब इसको नॉर्मली जैसे हम फोल्ड करते हैं वैसे ही फोल्ड कर सकते हैं, क्योंकि ये जो है हमारा फैब्रिक अब 2 मीटर बच गया है, 2 मीटर और 2 इंच इस तरीके से बच गया है। तो हम इसको इस तरीके से फोल्ड कर सकते हैं। तो यहाँ से जो फोल्डेड साइड है यहाँ से हमारी स्लीव निकल आएगी और यहाँ से जो है हमारा पैंट या प्लाजो निकल आएगा। और ये स्लीव और बाकी जो हमने काम करने रहते हैं नेक वगैरह बनाने, वो इस फैब्रिक में हो जाएगा। तो चलिए हम मैं कपड़े पे बताती हूँ। तो जैसा कि मैंने आपको पेपर में बताया था उसी तरीके से मैंने ये कुर्ते का कपड़ा कट करके निकाल लिया है। और बाकी जो हमारा पैंट के लिए जो कपड़ा बचा है 2 मीटर, वो हम बाद में काटेंगे, पहले कुर्ती कट करेंगे। तो फ्रेंड्स हैवी साइज है, बैक पीस 1 इंच ऊंचा रखें तो बहुत अच्छा कंफर्टेबल रहता है। तो यहाँ पर मैंने एक निशान लगाया है यहाँ से एक इंच छोड़कर अब जो भी हमने निशान लगाने हैं ये आगे वाले निशान को देखकर लगाना है। यहाँ पर हम क्या करेंगे, ये देखिए इस तरीके से हमारा जो नॉर्मल शोल्डर है ना वो है सोलह इंच, तो सोलह का आठ होगा आधे में। अब लंबाई के निशान इस तरीके से लगाएंगे हम। नॉर्मल शोल्डर हमारा आठ इंच है, हाफ इंच कम करके हम लगाएंगे आर्म होल का निशान। पंद्रह इंच पे लगेगा हमारा कमर का निशान और यहाँ पर बाईस इंच पर लगेगा हमारा हिप का निशान। इन सभी निशानों को हम कर लेंगे सीधा। ये हमारा फ्रंट शोल्डर है, हाफ इंच डाउन करेंगे इसको हम इस तरीके से और यहाँ से मिला लेंगे ऊपर से। इसी तरीके से बैक का भी हाफ इंच डाउन करके इस तरीके से निशान लगाएंगे। ऊपर हमारा शोल्डर आठ इंच है तो यहाँ पर नीचे भी हम आठ इंच पर निशान लगाएंगे। ये बैक का निशान हो गया। फ्रंट का इससे एक इंच पीछे जाएंगे। इन लाइन को हम इस तरीके से सीधा करेंगे। ये बैक के लिए लाइन है और ये हमारा फ्रंट के लिए है। आर्म होल की गोलाई देंगे, पर पहले हम ये वाले चौड़ाई के भी निशान लगा लेते हैं। अच्छा, अब हमारा जो चेस्ट है ना वो है फोर्टी फोर, फोर्टी फोर मतलब उसका चौथा होगा ग्यारह इंच। तो यहाँ पर इस तरीके से ग्यारह इंच लेना है। इसमें से हम, इसमें हम क्या करेंगे, हाफ इंच ऐड करेंगे लूजिंग का। कमर हमारा है चालीस, चालीस का चौथा होगा दस, हाफ इंच और ऐड करेंगे हो जाएगा साढ़े दस। हिप हमारा है फोर्टी एट, फोर्टी एट का चौथा होगा बारह, इसमें भी हाफ इंच की हम लूजिंग देंगे, हो जाएगा साढ़े बारह इंच। इन सभी निशानों को जो हम इस तरीके से शेप लगाएंगे। ये हमने डेढ़ डेढ़ इंच और ले लिया लूजिंग के लिए। तो फ्रेंड्स आपने यहाँ पे देख रहे होंगे कि यहाँ पे ना हमारा ज़्यादा कपड़ा नहीं बचा है, वो भी मैंने जान के किया है क्योंकि यहाँ पे हमने ज़्यादा कपड़े की ज़रूरत नहीं है। चाक पे हम क्या करेंगे, ये देखिए इस तरीके की लेस है, इसका यूज़ करेंगे और ये जो इसी कपड़े में से जो पट्टी निकली है इसको हम चाक में से देंगे, इस तरीके से लगाएंगे। वो मैं आपको चाक बनाते वक्त बताऊंगी, तो इसलिए हमने ज़्यादा कपड़ा यहाँ पर नहीं छोड़ा है। अब हम आर्म होल की गोलाई लगाएंगे। यहाँ से कितना लेना चाहिए, कई लोगों को कंफ्यूज होता है, तो यहाँ से इस तरीके से ना एक इंच पे इस तरीके से निशान लगाएं और यहाँ पर इस तरीके की गोलाई दे दें। ये हमारा बैक की गोलाई हो गई और ये हमारी यहाँ पे हो गई फ्रंट की गोलाई। तो निशान हमारे कुर्ती के लग चुके हैं, तो चलिए इसकी कटिंग भी कर लेते हैं। तो ये देखिए कटिंग मैं कर चुकी हूँ। अब हम क्या करेंगे, फ्रंट पीस का अलग करेंगे क्योंकि फ्रंट का ना अभी ये जो एक्स्ट्रा एक इंच है ना ये भी हमने कट करना है, ये फ्रंट आर्म होल भी कट करना है। तो बैक पीस को हम इस तरीके से निकाल लेंगे अंदर से।
तो कुर्ते की हमारी कटिंग हो चुकी है। चलिए पैंट के लिए भी हम कपड़े को बिछा लेते हैं, जैसे कि मैंने आपको पेपर पे बताया था। तो फ्रेंड्स ये देखिए, जैसा कि मैंने आपको पेपर पे बताया था कि किस तरीके से फोल्ड करना है पैंट के कपड़े को, उसी तरीके से मैंने फोल्ड किया है। दो पीस हमारे ये हैं, दो पीस हमारे ये हैं। जो बैक का दो पीस है ना, उसको मैंने कम से कम ढाई इंच इस तरीके से बढ़ा के रखा हुआ है, क्योंकि जो हमारा बैक का पार्ट होता है वो इस तरीके से अगर आप उठा हुआ रखते हैं तो बहुत ही कंफर्टेबल पैंट बनती है। तो ये देखिए, इस तरीके से मैंने रख दिया है। यहाँ पे मैंने क्या किया है, हाफ हाफ इंच का इस तरीके से निशान लगा दिया है। जो भी हम मार्क करेंगे इस निशान के इधर ही करेंगे, इस निशान से मतलब यहाँ तक। तो चलिए सबसे पहले हम अपनी कमर को देखते हैं। हमारे जो कमर का मेजरमेंट है वो है 46 इंच। तो यहाँ पे 46 का सबसे पहले हम करेंगे चौथा चौथा हिस्सा जो कि होगा साढ़े ग्यारह इंच। उसमें हमने क्या करना है, ढाई इंच और ऐड करना है। ढाई इंच क्यों बोल रही हूँ ऐड करने के लिए, डेढ़ इंच हमारी प्लेट्स का होगा और एक इंच जो यहाँ से और यहाँ से सिलाई में जाता है, एक इंच उसका हो गया। तो पूरा साढ़े ग्यारह में हम ढाई इंच प्लस करेंगे तो हो जाएगा चौदह इंच। तो यहाँ पे इस लाइन को देखना है और यहाँ पे इस तरीके से हम चौदह इंच पे निशान लगाएंगे। ये अभी हम फ्रंट पार्ट की मार्किंग कर रहे हैं यहाँ पर। ये देखिए इस तरीके से निशान लगा दिया है। तो फ्रेंड्स इसमें लेंथ का कैसे लेना है, जैसे ऊपर हमने ना फुल इलास्टिक देनी है, एक इंच का फुल इलास्टिक आ जाएगा पूरा। तो हमारा क्या है, सैंतीस इंच का लेंथ है पूरा, तो इसमें हम छत्तीस इंच ही लेंगे। तो इस तरीके से ना हम छत्तीस इंच ये, और जो ऊपर से हाफ इंच दबेगा और नीचे से भी दब जाएगा, तो यहाँ पे सैंतीस इंच हो गया। सैंतीस हमने टोटल इसकी लेंथ ले ली है और बाकी ये जो जितना भी बचेगा ये हमारा फोल्डिंग में चला जाएगा। ये हमारा साढ़े तीन इंच बच रहा है, ये जाएगा हमारा पूरा अंदर फोल्ड हो जाएगा। अब आसन का कैसे निशान लगाना है हमको, तो यहाँ से ही देखना है। आसन हमारा उतना ही लेना है जितना हमारा ये कमर आया था चौदह इंच, पर एक इंच हम माइनस करेंगे तो यहाँ पे लेंगे हम तेरह इंच का आसन। तो ये तेरह इंच पे मैंने निशान लगा लिया है। अब आते हैं हम थाई पर। तो आपको पूरा थाई का मेज़रमेंट करना है पूरा राउंड में। अगर आपको पैंट की मेज़रमेंट का वीडियो देखना है कि बॉडी पे किस तरीके से लिया जाता है, तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगी, मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाई हुई है। तो यहाँ पर हमारा पूरा थाई राउंड में है तीस इंच, क्योंकि ये हैवी साइज़ है। तो इसमें ना पूरा पूरा आपको तीस इंच नहीं लेना है। अब मैंने इसमें फोर इंच ऐड किया है अपने कंफर्टेबल के हिसाब से। आपको अगर फिटिंग का चाहिए तो आप दो इंच भी उसमें ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे हो गया हमारा तीस का चौंतीस हो गया, अगर हमने फोर इंच ऐड किया है, फोर इंच उसमें ऐड किया है तो। तो अब क्या करेंगे, उसका दूसरा हिस्सा लेना है चौंतीस का, तो हो जाएगा सत्रह इंच। तो इस तरीके से हम यहाँ पर सत्रह इंच पर निशान लगाएंगे। अब यहाँ से इस तरीके से दो इंच पीछे जाएंगे हम, इस निशान को और इस निशान को मिलाएंगे और यहाँ पर हम दे देंगे गोलाई इस तरीके से। अब आते हैं हम बॉटम पे।
तो हमारा बॉटम है दस इंच, मतलब डबल से दस है। यहाँ से सबसे पहले हमको इस तरीके से ढाई इंच पर एक मार्क करना है। अब यहाँ से इस तरीके से हमने दस इंच लेना है, ये देखिए। तो अब इस निशान को हम इस निशान से मिला लेंगे और यहाँ पर भी इसी तरीके से निशान देंगे। तो ये हमारी फ्रंट की तो मार्किंग हो गई इस तरीके से। अब बैक की मार्किंग कैसे करनी है, सबसे पहले ये इधर जैसे मैंने ये किया है ना, तो ये हमने लिया था सत्रह इंच, इसका सेंटर निकालना है इस तरीके से। साढ़े आठ इंच पर इधर भी निशान लगाएंगे और हमारी प्लेट जो है यहाँ पर बनेगी उसका मार्क लगाएंगे। यहाँ से हम डेढ़ इंच का इस तरीके से पौना एक इंच इधर, पौना एक इंच इधर, तो पूरा प्लेट जो है ये डेढ़ इंच का हो गया। इसकी लंबाई हम रखेंगे साढ़े चार इंच। इस तरीके से ये प्लेट बनेगी। फ्रंट का जो ये पीस है ना, इसमें से एक इंच पर हम इस तरीके से निशान देंगे और ऊपर यहाँ पर तिरछा लेंगे। ये अभी फ्रंट पीस के ही निशान लगा रही हूँ मैं, इस बात का ध्यान देना। अब हम बैक के निशान लगाएंगे। तो ये ढाई इंच मैंने लिया हुआ है, इस वाले निशान को यहाँ से हम मिला लेंगे। अब ये जितना भी एक्स्ट्रा है ना, इसको पूरा हम सीधा कर लेंगे। ये देखो इस तरीके से हम सीधा कर लेंगे बैक के लिए। अब बैक की जो गोलाई होती है ना, वो गोलाई आती है आगे की तरफ, तो वो ज़्यादा लेना होता है हमने। फ्रंट में तो इतनी गोलाई की ज़रूरत नहीं होती, पर बैक पीस की गोलाई पूरी आगे तक आती है, तो इस बात का ध्यान रहे। तो यहाँ पर हम पूरा लेंगे थ्री इंच की गोलाई, इसकी अब इसकी भी हम गोलाई दे देंगे इस तरीके से, और यहाँ पर हम कुछ इस तरीके से इसको मिला लेंगे। यहाँ से तकरीबन डेढ़ होगा और यहाँ से तीन ही होगा ये, तो इस तरीके से। तो ये देखिए बैक के भी हमारे निशान लग गए हैं और फ्रंट के भी निशान लग गए हैं। तो इसकी हम कटिंग कर लेते हैं।
तो फ्रेंड्स देखिए हमारी कटिंग हो गई है, ये फ्रंट की कटिंग हो गई और पीछे बैक की। स्टिचिंग में मैं आपको पूरा डिटेल में बताऊंगी। ये हमारी पैंट की भी कटिंग हो गई। अब हमने स्लीव की कटिंग करनी है, जैसा कि मैंने आपको बोला था कि यहाँ से फोल्डेड साइड से हमारी निकल जाएगी स्लीव। तो स्लीव लेंथ जो है हमने पूरा बन के 16 इंच तैयार होगा, पर हमने इसको 18 इंच का लेंथ लेना है क्योंकि नीचे हमने फोल्डिंग के लिए भी चाहिए। और इसका जो बॉटम है ना वो हमने रेडी रखना है स्लीव का छः इंच, तो यहाँ से यहाँ से ही ले लेंगे हम। वो जो आगे कपड़ा है यहाँ से फोल्ड हमें बेल्ट वेल्ट में काम आएगा जब हम पैंट में लगाएंगे। तो ये पूरा यहाँ से हम सीधा कर लेते हैं। और अगर पॉकेट वगैरह लगानी है या नेक बनाना है तो ये वाला क्लॉथ जो है हमें काम आ जाएगा। अब यहाँ से हमारा स्लीव यहाँ से फोल्ड है, तो यहाँ से इस तरीके से हमने 18 इंच पे निशान लगाएंगे। इस तरीके से हम साढ़े तीन पे एक और निशान लगाएंगे कैप का शेप देने के लिए। यहाँ पे हमने चेस्ट को देखना है, हमारा चेस्ट था 44, तो उसका चौथा होता है 11 इंच, उसमें भी हमने एक इंच माइनस करना है जो कि हो जाएगा 10 इंच। तो इस तरीके से तिरछे में यहाँ पे हम 10 देखें कहाँ पे आ रहा है, और यहाँ पे हम निशान लगाएंगे और ये हमारा मार्जिन हो गया। यहाँ पर यहाँ पे हम इस तरीके से ढाई इंच का सीधा छोड़ेंगे और फिर अपनी शेप लगाएंगे इस तरीके से। ये हमारी फ्रंट की शेप हो गई, ये हमारी बैक की शेप हो गई। चलिए इसकी भी कटिंग कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स स्लीव भी हमारी कटिंग हो गई है। आगे की शेप देने के लिए इस तरीके से खोलेंगे, अंदर अंदर दोनों सीधा रखेंगे और उसके उसी के बाद हम जो है फ्रंट की कटिंग करेंगे। तो इस तरीके से शेप देने के बाद ना आप अगर यहाँ पे फ्रंट में छोटा सा भी कट लगा लेंगे ना इस तरीके से, ये वाला कट, पर जो बिगिनर से जो गलती हो जाती है ना, ये वाला जो फ्रंट का ज़्यादा कटा होता है बैक में जोड़ देते हैं, तो ये मिस्टेक नहीं होगी। जब भी आप जोड़ने लगेंगे तो ये कट आपको दिख जाएगा। तो फ्रेंड्स ये हमारा पूरा सूट कट चुका है। स्टिचिंग में आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी। ये वाला कपड़ा बचा है हमारा, ये देखिए थ्री मीटर फैब्रिक लिया था मैंने। और अगर आपका जो चौड़ाई है वो ज़्यादा नहीं है, जैसे कि इस कपड़े की थी साठ इंच की चौड़ाई, उतनी नहीं है, तो आप क्या करें पूरा साढ़े चार मीटर कपड़ा लें डबल एक्सल बनाने के लिए। हमारे पास ये फैब्रिक बचा है, ये फैब्रिक बचा है जो कि हमें नेक में और जो बेल्ट इलास्टिक वगैरह लगाएंगे उसमें काम आएगा। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.